पी से के हज़ार बैग सीमेंट खरीदने का अनुबंध करता है। पी ट्रक के माध्यम से हज़ार बैग भेजता है। सीमेंट आने तक बारिश के पानी से भीगकर पत्थर बन जाता है। क्या के माल को अस्वीकार कर सकता है? Condition एज टू मर्चेंटेबिलिटी का अर्थ है कि माल नाम के अनुसार अपेक्षित उद्देश्य की पूर्ति करेगा। के माल को Condition एज टू मर्चेंटेबिलिटी के शर्त के रूप में अस्वीकार कर सकता है, क्योंकि सीमेंट पत्थर बन जाता है, जिसका उपयोग उस उद्देश्य के लिए नहीं किया जा सकता है जिसे वह खरीदा गया था। इस मामले में विकल्प ए, सी और डी सही नहीं है।
जब विक्रेता कोई माल बेच रहा है, उसको मालूम है कि ये माल किस पर्पस से यूज होगा, तो उसे उसे इसकी जमी उसकी जिम्मेदारी है कि वो ऐसा माल दे जो उस पर्पस को सिद्ध करे। अगर वो पर्पस सिद्ध नहीं होता है तो उसके लिए जिम्मेदार है वो बेचने वाला जिम्मेदार है कि उस माल की क्वालिटी अनुरूप नहीं हुई, उसके लिए उस तहत जिम्मेदार है, बाकी और कोई रीजन या और कोई लॉस के लिए जिम्मेदार नहीं है।
इसलिए विकल्प बी सही है।